नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज 15 अगस्त है तो आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए मेरे ये अनार का ये जो है प्लांट, इस पे देखिए फ्लावर्स, बहुत सारे फ्लावर्स आ रहे हैं। बारिश हो रही है हमारे यहाँ तीन चार दिन से, तो बहुत ही अच्छा और हेल्दी हो गया है ये प्लांट्स। तो मेरा मन करा मैं चलो आपको दिखाती हूँ। ये मेरे ऊपर छत पे लगा हुआ है और ये डेट पाम, ये सीड से ही ग्रो किया है मैंने ये प्लांट। ये वो जो पानी का टैंक पुराने जो हो जाते हैं वो उस पानी का ये टैंक है, जिसमें कि मैं सारा किचन से जो किचन से निकलता है सामान, फलों सब्जियों के छिलके, वो इसमें मैं डालती रहती हूँ। तो उससे किचन कंपोस्ट भी बनती है। तो ये देखिए, मैं आज एलोवेरा के बारे में बात करना चाह रही थी। ये छत पे मेरे ऐसे ही जुगाड़ से, मतलब जो पानी की कूलर का टैंक मेरा एक खाली हो गया था, उसी टैंक में मैंने मिट्टी भर के एलोवेरा के प्लांट्स लगाए थे फ्रेंड्स। काफ़ी मैंने ये कम से कम आठ, सात से आठ साल पुराना ये टैंक है। अब तो ये गल भी गया है ये, तो ऐसे ही जुगाड़ से मैंने बस सेट कर रखा है। तो कबाड़ से निकला हुआ जुगाड़ पे मैंने ये प्लांट कैसे ग्रो करें एलोवेरा के, इस बारे में मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हालांकि मेरे छत पे खुले आसमान के नीचे रखे हुए हैं प्लांट्स, और एलोवेरा तो हमेशा सेमी शेड में चलता है, बट मेरे ये खुले आसमान, तो मैंने सोचा चलो आपको मैं दिखा दिखाना चाहती हूँ। तो ये देखिए किस तरह ये टाइल्स वगैरह और पत्थर लगा के मैंने ये गल गई है, ये पूरा मेरा ये टैंक गल गया है यहाँ से, ये देखिए। और इस तरह मैंने ये जुगाड़ करके बना, मतलब टाइल्स वगैरह से ये सही सेट कर रखा है। और ये जब प्लांट पूरे सेट हो गए हैं, कई सालों से लगे हुए हैं, तो इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट भी नहीं है, ये अच्छे से चल भी रहे हैं ये फ्रेंड्स। ये देखिए पत्थर से और इस तरह मैंने ये गल गया है पूरा टैंक, और मैंने इस तरह सेट कर रखा है। तो एलोवेरा बहुत ही इजी टू ग्रो मैं तो कहूँगी, क्योंकि मेरे पास इसके बहुत सारे प्लांट्स हैं, बहुत ही ज़्यादा। नीचे गार्डन में भी जैसे जिस तरह मैं लगाना चाहती हूँ वैसे ही ये मतलब बहुत अच्छे से ग्रो कर जाती हैं। और बहुत सारे मैंने इसके प्लांट्स बांट भी दिए हैं तो अपने फ्रेंड्स वगैरह को, और बहुत उखाड़ के ऐसे ही गार्डन में मतलब उखाड़ के भी फेंक देती है। देखिए कितना, मतलब ये नहीं है कि ऊपर छत पे पड़ा हुआ है तो इसमें कोई अच्छा जेल भी जेल ना हो। ये देखिए मैं आप, मेरे पास चाकू नहीं था फ्रेंड्स, तो मैंने ऐसे ही तोड़ के आपको दिखाया। ये देखिए कितना सारा जेल है इसमें, बहुत है, बहुत ही हेल्दी प्लांट्स हैं ये। और इसके ये बेबी प्लांट्स निकलते रहते हैं, उससे बहुत सारे प्लांट्स बनते रहते हैं। तो काफ़ी बाट भी देती हूँ, उखाड़ के भी फेंक दिए हैं काफ़ी जो पुराने हो जाते हैं।
और मैं अपने गा, गार्डन में भी इसका ये देखिए खुला आसमान, उसके नीचे ये टैंक, और टैंक को आप कहीं इधर उधर खिसका भी नहीं सकते, पॉट्स हो तो आप अंदर भी रख सकते हैं। तो कितनी भी बारिश हो, ठंड हो, गर्मियाँ हो, ये सब कुछ झेलता हुआ और इस तरह ये ग्रो कर रहा है, बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो मैंने सोचा चलो मैं आपसे ये शेयर करती हूँ। ये देखिए बेबी प्लांट्स इस तरह इसके, इसका प्रोपिगेशन होता है। आप इनको अलग करके लगा दीजिए तो आपके नए नए प्लांट्स बनते रहेंगे। बहुत सारे प्लांट्स, बेबी प्लांट्स इसमें ऐसे निकलते रहते हैं। ये देखिए, तो इसलिए मैंने सोचा चलो आपसे मैं ये शेयर करूँ कि एलोवेरा को ज़्यादा केयर नहीं मांग, और मैं कुछ भी केयर नहीं करती, सिर्फ पानी ही डालती हूँ फ्रेंड्स इसमें। कि बहुत सारे एलोवेरा के प्लांट्स हैं तो आप अवॉइड ही करते हैं, चलो ठीक है जैसे ग्रो हो रहा है होने दो, कोई नहीं। तो बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो बस मेरे को यही बताना था। और आ, आप लाएँ एलोवेरा ज़रूर लगाएं अपने घर में, बहुत ही इजी टू ग्रो है। तो देखिए फ्रेंड्स कुछ और प्लांट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।